नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। UP TGT 2022 इतिहास प्रैक्टिस सेट एक सौ चौरासी में परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग पिछला प्रैक्टिस सेट एक सौ तिरासी तक वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से पिछले आप एक सौ तिरासी प्रैक्टिस सेट tgt इतिहास के वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राज्य अंग्रेजों के लिए दुधारू गाय था? तो कौन सा भारतीय राज्य है जो अंग्रेजों के लिए दुधारू गाय था? मैसूर, हैदराबाद, मराठों का राज्य या अवध? तो इसमें राइट आंसर होगा डी, अवध। तो भारतीय राज्य जो अवध था वो अंग्रेजों के लिए एक प्रकार से दुधारू गाय के समान, यानी यहाँ पर अंग्रेजों ने धन का शोषण अपनी आवश्यकता अनुसार किया, यानी सबसे ज़्यादा किया था धन का शोषण, इसलिए इसको दुधारू गाय कहा जाता है अवध को। तो डी इसका राइट आंसर होगा अवध। क्वेश्चन नंबर दो है, पूरब का साम्राज्य हमारे पैरों पर है, यह कथन संबंधित है। तो पूरब का साम्राज्य हमारे पैरों पर है, यह कथन संबंधित है किस युद्ध से? प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध या द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध या तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध या चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, जो सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था और उसी समय से अंग्रेज जो अपना पैर भारत में मजबूती के साथ जमा लिए थे, उसी को कहा जाता है पूरब का साम्राज्य हमारे पैरों पर है। टीपू सुल्तान की इसमें हार हुई थी, हार का युद्ध स्थल मारे भी गए थे। क्वेश्चन नंबर तीन पर आते हैं, सर जॉन शोर की नीति भारत में किस रूप में जानी जाती है? सर जॉन शोर की नीति भारत में किस रूप में जानी जाती है? तुष्टिकरण की नीति, आक्रामक मैत्री या क्रियाशील हस्तक्षेप या अहस्तक्षेप। तो इसमें आपका राइट आंसर डी सही हो जाएगा, अहस्तक्षेप। तो सर जॉन शोर की नीति जो है भारत में अहस्तक्षेप की नीति के रूप में जानी जाती है, यानी हस्तक्षेप न करने की नीति का आधार बनाकर जो है पिट्स इंडिया एक्ट से प्राप्त होता है।
क्वेश्चन नंबर चार है, अठारहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में निम्न में से किसका शासनकाल न्यूनतम रहा? मोहम्मद शाह का, बहादुर शाह का, फर्रुख सियर या जहांदार शाह? सबसे न्यूनतम रहा ऑप्शन के अनुसार इसमें जहांदार शाह। इसका राइट आंसर डी होगा इसमें जहांदार शाह। जहांदार शाह का शासनकाल सबसे न्यूनतम अगर देखा जाए तो मात्र 19 महीने का था इसका शासनकाल, 19 महीने का, 19 महीने का था इसका शासनकाल। और ये जो है 1712 से 1713 के बीच गद्दी पर बैठा था और सबसे न्यूनतम 19 महीने तक ये कार्य किया था। क्वेश्चन नंबर पाँच है, बंगाल में फोर्ट विलियम का प्रथम अध्यक्ष कौन था? बंगाल में फोर्ट विलियम का अध्यक्ष कौन था? Job Charnock, George Oxenden, George John Child या चार्ल्स अय्यर? तो बंगाल में फोर्ट विलियम का प्रथम अध्यक्ष यहाँ पर पूछ रहा है, प्रथम अध्यक्ष था चार्ल्स अय्यर। डी इसका राइट आंसर होगा चार्ल्स अय्यर। क्वेश्चन नंबर छः है, किस मुगल सम्राट के आदेश द्वारा बंदा सिंह को यंत्रणा देकर मृत्युदंड दिया गया? तो बंदा सिंह को यंत्रणा देकर जो है मृत्युदंड दिया गया था किस मुगल बादशाह के आदेश पर दिया है? बहादुर शाह प्रथम, जहांदार शाह, फर्रुख सियर या रफ़ी दौला के आदेश पर। तो इसमें आपका राइट आंसर डी सी सही होगा इसमें फर्रुख सियर के आदेश पर। किसके? फर्रुख सियर के आदेश पर। क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित में से किस किस अवध के शासक को मुगल सम्राट का प्रथम वजीर नियुक्त किया गया? निम्नलिखित में से किस अवध के शासक को मुगल सम्राट का प्रथम वजीर नियुक्त किया गया? सादत खां, सफदरजंग, शुजाउद्दौला या आसफुद्दौला? इसमें आपका राइट आंसर बी सही होगा, सफदरजंग। सफदरजंग को अवध का नवाब नियुक्त किया गया था, सफदरजंग को अहमद शाह ने नियुक्त किया था। क्वेश्चन नंबर आठ है, भारत पर नादिर शाह के आक्रमण के समय निम्नलिखित में से कौन मुगल सम्राट था? रफ़ीउद्दरजात, मोहम्मद शाह, अहमद शाह या आलमगीर द्वितीय? तो नादिर शाह के आक्रमण के समय जो है कौन मुगल सम्राट था? मोहम्मद शाह या रफ़ीउद्दरजात या अहमद शाह या आलमगीर द्वितीय। तो इसमें आपका राइट आंसर बी सही होगा, मोहम्मद शाह था। कौन था? मोहम्मद शाह। क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्नलिखित में से कौन से स्थान ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल में प्रमुख औद्योगिकी केंद्र नहीं थे। यहाँ पर पूछा है प्रमुख औद्योगिक केंद्र नहीं थे। इलाहाबाद, ग्वालियर, नागपुर, नासिक, बनारस, अहमदाबाद, लखनऊ, पूना। तो ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल में प्रमुख औद्योगिक केंद्र नहीं था, ये पूछा रहा है। कौन सा इलाका था या कौन सा नगर था? तो वो था इलाहाबाद और ग्वालियर, ये सही होगा। इलाहाबाद और ग्वालियर में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल में प्रमुख औद्योगिक केंद्र नहीं थे। क्वेश्चन नंबर दस है, वह प्रथम भारतीय कौन था जिसने आर्थिक निकासी के सिद्धांत की ब्रिटिश पार्लियामेंट के हाउस ऑफ कॉमन्स में भर्त्सना की थी? दिया दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, मोहम्मद अली जिन्ना, श्यामजी कृष्ण। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा ए, दादा भाई नौरोजी। कौन था? दादा भाई नौरोजी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आते हैं। आरंभ में यूरोपीय व्यापारियों की रुचि किसमें थी? आरंभ में यूरोपीय व्यापारियों की रुचि किसमें थी? मसाले में, सिल्क में, नील में या अफीम में? इसका राइट आंसर ए सही होगा, मसाले में। यानी आरंभ में जो यूरोपीय व्यापारी थे वो भारत और इंडोनेशिया के मसाले के द्वीप के लिए सुरक्षित मार्ग तलाशने में लगे थे और इनका जो है प्रारंभिक रुचि था वो मसालों में ही था और मसालों की मांग यूरोप में सबसे ज़्यादा होती थी। क्वेश्चन नंबर बारह है, अठारहवीं शताब्दी के अंत तक भारत के किस भाग में यूरोपीय ईसाई मिशनरीज अधिक सक्रिय थी? भारत के किस भाग में यूरोपीय ईसाई मिशनरीज अधिक सक्रिय थी? बंगाल तथा असम, दक्षिण भारत, यूपी और बिहार, बम्बई और गुजरात। इसमें आपका राइट आंसर होगा बी, दक्षिण भारत में। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आते हैं। सर्वप्रथम मंगल पांडे को यह जानकारी कहाँ हुई कि इनफील्ड राइफल में प्रयुक्त होने वाली कारतूस आपत्तिजनक जानवर की चर्बी से युक्त होती है? दमदम में, बैरकपुर, या श्रीरामपुर या बहरामपुर। तो इसका राइट आंसर होगा इसमें ए, दमदम में। कहाँ पर? दमदम। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम पर सरकारी इतिहास है? यह भारतीय स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ सत्तावन या सैनिक बगावत और अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह या भारतीय सैन्य बगावत के सिद्धांत। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा बी, अठारह सौ सत्तावन। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय शासित राज्य कौन था जिसने लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि पर हस्ताक्षर किया था? सूरत, हैदराबाद, मैसूर या अवध। इसमें आपका राइट आंसर होगा बी, हैदराबाद।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से ब्रिटिश सरकार की नीतियों के फलस्वरूप भारतीय कृषक वर्ग की निर्धनता का कौन सा प्रमुख कारण था? कौन सा प्रमुख कारण था? दिया है इसमें अभिजात वर्ग का सृजन करना, या सिंचाई के उन्नत साधनों को सुलभ कराने में उदासीन होना, या कृषक वर्ग के लिए सस्ते बीज और उर्वरक के प्रबंध में असफल होना, या ब्रिटिश शासन के अधिकतम काल में कृषक वर्ग का अधिक भूमि कर लगाना। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा डी वाला ऑप्शन आपका सही है, यानी ब्रिटिश शासन के अधिकतम काल में कृषक वर्ग का अधिक भूमि कर लगाना। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित में से कौन नौ दिन का प्रातः का तारा के रूप में जाना जाता है? नौ दिन का प्रातः का तारा के रूप में जाना जाता है। स्वामी विवेकानंद, दयानंद सरस्वती, राजा राम मोहन राय या देवेंद्र नाथ टैगोर। इसमें आपका राइट आंसर होगा सी, राजा राम मोहन राय। क्वेश्चन नंबर अठारह है, उन्नीसवीं सदी में उत्तर भारत का हिंदू लूथर था। उन्नीसवीं सदी में उत्तर भारत का हिंदू लूथर था। दयानंद सरस्वती, राधाकांत देव, ईश्वरचंद विद्यासागर या केशवचंद सेन। इसमें आपका राइट आंसर होगा A, Dayanand Saraswati. Question number उन्नीस है, महाराष्ट्र में आर्य महिला समाज की स्थापना किसने की? महाराष्ट्र में आर्य महिला समाज की स्थापना किसने की? दिया है एनी बेसेंट, भगिनी निवेदिता, पंडित रमाबाई या सरोजिनी नायडू। तो महाराष्ट्र में जो है आर्य महिला समाज की स्थापना किसने की थी? तो ये किया गया था पंडित रमाबाई के द्वारा। किसके? पंडित रमाबाई के द्वारा। क्वेश्चन नंबर बीस है और अंतिम क्वेश्चन है, अंग्रेजों द्वारा महालवाड़ी बंदोबस्त किस क्षेत्र में लागू किया गया? अंग्रेजों द्वारा महालवाड़ी बंदोबस्त जो है किस क्षेत्र में लागू किया गया था? दिया है पंजाब तथा राजपूताना, पंजाब तथा राजपूताना, बम्बई तथा मद्रास, या बिहार, बंगाल तथा आसाम, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो अंग्रेजों द्वारा जो महालवाड़ी व्यवस्था किस क्षेत्र में लागू की गई थी ये पूछा जा रहा है, तो वह क्षेत्र था पंजाब तथा राजपूताना क्षेत्र। कौन सा क्षेत्र था? पंजाब तथा राजपूताना क्षेत्र। तो ये था वीडियो आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।